मैं हूं Rakesh Kapoor और आप देख रहे हैं judicialcompetitiontimes की लॉ अपडेट्स। Bhartiya Nyay Sanhita 2023 बिल ये जल्दी ही पार्लियामेंट से पास हो जाएगा और उसके बाद इंडियन पीनल कोड रिपील हो जाएगी। अब बहुत सारे लोगों के मन में, मैं कहूँगा लाखों लोगों के मन में ये डाउट है कि क्या पूरा का पूरा कानून ही बदल जाएगा। स्टूडेंट्स के मन में डाउट ये है कि सर हमें क्या शुरुआत से सब कुछ स्टडी करना पड़ेगा। इतने सारे लोग जो लोग कोचिंग क्लासरूम्स में जा रहे हैं और लाखों रुपए ऑलरेडी स्पेंड कर चुके हैं, वो सोच रहे हैं कि हमारा जो भविष्य है वो अधर में पड़ गया, तीन तीन सब्जेक्ट्स चेंज हो रहे हैं और हम नए सिरे से इन सभी सब्जेक्ट्स को कैसे स्टडी करेंगे। लॉयर्स के मन में ये है कि हम इतने ईयर से प्रैक्टिस में हैं, सारे कंसेप्ट्स हमारे टिप्स पर हैं, क्या अब हम सीआरपीसी, आईपीसी, एविडेंस एक्ट हमें नए सिरे से स्टडी करना पड़ेगा? क्या सारे सेक्शंस बदल जाएंगे, सब कुछ बदल जाएगा? जी ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा है। ये सब आपके मन में कुछ कंफ्यूजन क्रिएट हो रहे हैं, तो उस कंफ्यूजन को एलिमिनेट करने के लिए आज हम कुछ डिस्कशन कर लेते हैं। बेसिकली सबसे पहले मैंने जो सब्जेक्ट चूज़ किया है वो है Bhartiya Nyay Sanhita 2023। इसमें क्या बदलाव होने वाले हैं और क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं उसको हम डिस्कस करेंगे और इनका आप पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो सब भी हम इस सेशन में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहली बात तो यह है कि अगर आईपीसी रिपील हो रहा है तो आईपीसी रिपील होने पर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। सबसे पहली बात यह है कि अगर कोई भी सब्सटैंटिव लॉ, सब्सटैंटिव लॉ का मतलब होता है कोई ऐसा लॉ जो किसी पर्सन के राइट्स और लायबिलिटीज़ को डिटरमिन करता है, अगर ऐसा कोई भी लॉ अगर रिपील हो जाता है तो उसकी जगह कोई नया लॉ आता है तो उनका जो नेचर होता है वो हमेशा प्रोस्पेक्टिव होता है, यानी कि जिस दिन वो कानून लागू हुआ उस दिन के बाद के लिए उनका प्रभाव होता है, पुराने ट्रांजैक्शंस पर उसका कोई प्रभाव नहीं होता। तो हमारे पास सेक्शन 356 है Bhartiya Nyay Sanhita 2023 का, और वो ये कह रहा है कि हमारा ये एक्ट इंडियन पीनल कोड के जो भी ट्रायल, लायबिलिटीज, पनिशमेंट्स या जो भी सब चल रहा था उन पर कोई भी प्रभाव नहीं डालेगा, यानी कि ये आने वाले जो ट्रांजैक्शंस है सिर्फ उनको गवर्न करेगा, पुरानी कोई ट्रांजैक्शंस को किसी भी तरह से ये प्रभावित नहीं कर रहा है और कहीं पर भी वो इफेक्ट नहीं हो रहे हैं। तो इसका मतलब जो पुराने ट्रायल चल रहे थे उन सबको गवर्न करने के लिए हमारे पास अभी भी इंडियन पीनल कोड ही रहेगा और फ्यूचर के ट्रांजैक्शंस के लिए हमारे पास Bhartiya Nyay Sanhita 2023 जिस डेट से ये लागू होगा उस दिन से ये इन्वोक हो जाएगी। पहली बात तो हमारे पास ये है। इसके अलावा जैसे कि मैंने आपसे बात की कि क्या पूरा कानून बदल रहा है, देखिए सबसे पहले तो ये देख लेते हैं कि हमारे पास पुराने कानून में कितने चैप्टर्स थे और कितने सेक्शंस थे, और अब हमारे पास जो नया कानून आ गया है जिसको हम बोल रहे हैं Bhartiya Nyay Sanhita 2023, इसमें कितने चैप्टर्स हैं और कितने चैप्टर्स और सेक्शंस हैं।
तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं ध्यान से कि पहले हमारे पास चैप्टर्स थे 23 और 511 सेक्शंस थे टोटल, लेकिन उसको चेंज होकर अब हमारे पास हो गए हैं 19 चैप्टर्स और 356 सेक्शंस हो गए हमारे पास। यानी कि क्या इतने सारे सेक्शन सब डिलीट हो गए, सब माइनस हो गए वहाँ से? देखिए, हमारा ये जो भी कानून अब नया बनने वाला है ये उन बेसिस पर बन रहा है जो हमारे इंडियन कॉन्टेक्स्ट में रिक्वायर्ड है। बहुत सारे ऐसे सेक्शंस थे जो सुपरफ्लस थे और जो कि ब्रिटिश काल के बने हुए थे और ब्रिटिशर्स ने अपने एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम को बेटर बनाने के लिए उनका इस्तेमाल किया था। तो अब जो रिक्वायर्ड नहीं थे उनको हटा दिया गया है और बाकी काफ़ी सारे सेक्शंस ऐसे हैं उनको क्लब करके अरेंज कर लिया गया है, मतलब उनको आपस में जोड़कर कुछ सेक्शंस को कम कर लिया गया है। तो ऐसा नहीं है कि पूरा कानून ख़त्म हो रहा है। आज भी वही जो नए लॉ में जो भी जैसे रेप था या मर्डर था, चोरी थी, फॉर्जरी, एक्सटॉर्शन, ये सब हैं, जो बेसिक्स हैं वो सब कुछ ऑलरेडी मौजूद हैं, जनरल एक्सेप्शंस मौजूद हैं, वो सब कुछ है, कुछ चेंज नहीं हुआ है। तो चेंज सिर्फ हुए हैं चैप्टर्स के नाम, उनकी प्रॉपर कैटेगराइजेशन और सेक्शंस का रीअरेंजमेंट। यानी मान लीजिए सेक्शन 302 में मर्डर पनिशेबल था पहले, तो अब 302 में पनिशेबल नहीं है, वो किसी और सेक्शन में पनिशेबल है। इसी तरह से मान लीजिए हमारे पास कोई थेफ्ट 379 में पनिशेबल था, अब वो 379 में पनिशेबल नहीं है, वो किसी और सेक्शन में पनिशेबल है, लेकिन थेफ्ट जैसा कंसेप्ट एग्जिस्ट कर रहा है। तो कंसेप्ट एलिमिनेट नहीं हुआ है, सिर्फ सेक्शंस का रीअरेंजमेंट हुआ है। हाँ, लॉयर्स और जुडिशियल ऑफिसर्स को या जो भी जुडिशियल ऑफिसर की तैयारी कर रहे थे, स्टूडेंट्स एस्पिरेंट्स हैं, उनको सेक्शंस को एक बार दोबारा से मेमोराइज करना पड़ेगा और लिंक करना पड़ेगा। लेकिन ये शुरू शुरू में प्रॉब्लम थोड़ी सी आप लोगों को आएगी एक दो महीने के लिए, लेकिन ये सब चीज़ें फिर से रीअरेंज हो जाएंगे। जैसे कि पहले जीएसटी आए थे तो लोग सोच रहे थे कि सब कुछ क्रैश हो जाएगा, कुछ नहीं होगा, हम बिल्कुल पैरालाइज हो जाएंगे, काम नहीं आगे चलेगा, कोर्ट्स बंद हो जाएंगी। ऐसा कुछ भी नहीं होगा। कुछ समय के लिए आप लोगों को रेफरेंसेस प्रॉपरली लेने पड़ेंगे और उसके बाद आप सब चीज़ें रूटीन में आ जाएंगी। तो चलो ठीक है, अभी देख लेते हैं कि क्या-क्या चेंजेस हो रहे हैं इसमें आगे बढ़कर। एक तो सेक्शन 124 ए, इसको हटा दिया गया है टोटली, जो सेडिशन था उसको टोटली हटा दिया है। बेसिकली ये सेक्शन जो ब्रिटिश जो टेन्योर था उनके राइन में लगाया गया था ताकि जो इंडिया में जो भी रिवोल्यूशन हो रहा था, इंडियन जो स्ट्रगल कर रहे थे इंडिपेंडेंस के लिए, और उनमें ब्रिटिशर्स ने इसलिए बनाया था कि कोई भी क्रांति होती है तो उनका दमन किया जाए, उसे कर्टेल किया जाए, उसे सप्रेस कर दिया जाए। तो इस तरह की कोई भी स्टेटमेंट्स अगर जो ब्रिटिश काल या उनकी कॉलोनी को लेकर बोली जा रही थी तो उनको वो राष्ट्रद्रोह बता रहे थे, लेकिन अब वो हटा दिया गया है। इसकी जगह पर एक दूसरा सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है, वो सेक्शन है 150। 150 बेसिकली इंट्रोड्यूस किया गया है हमारी जो नेशन की इंटीग्रिटी है, यूनिटी है, सॉवरेनिटी है, अगर कोई भी एक्ट्स उसको एंडेंजर कर रहे हैं, उनको खतरा डाल रहे हैं, तो उनको लेकर एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया है, सेक्शन नंबर 150।
इसी तरह से कुछ और सेक्शन भी इंट्रोड्यूस हुए हैं, जैसे सेक्शन 109। अभी तक हमारे पास सेक्शन नंबर 109 में जो कि ऑर्गेनाइज क्राइम के बारे में बात की है, आईपीसी में ऑर्गेनाइज क्राइम को लेकर कोई बात नहीं थी। जैसे पूरा एक सिंडिकेट, एक पूरा ग्रुप, एक पूरा का पूरा रैकेट चलता था सेक्सुअल जो प्रोस्टिट्यूशन को लेकर, बच्चों की चोरी को लेकर, पूरा जो क्रिमिनल्स का जो गैंग होता था वो रन कर रहा था, जिसके लिए हम गैंगस्टर एक्ट वगैरह अलग से लगाते हैं। तो इस तरह की एक्टिविटीज़ को कंटेन करने के लिए कोई प्रोविज़न हमारे पास आईपीसी में नहीं था, तो उसी को लेकर एक सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है 109, इसमें कि जो मान लो चोरियां हो रही हैं और मर्डर हो रहे हैं, किडनैपिंग हो रही है, अबडक्शन हो रही है, और और ये ऑर्गेनाइज तरीके से जो क्राइम किए जा रहे हैं बेसिकली उनको कंट्रोल करने के लिए सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया। इसके अलावा एक और सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है 110। 110 बेसिकली पैटी ऑर्गेनाइज क्राइम्स को लेकर है। पैटी ऑर्गेनाइज क्राइम का जो कंसेप्ट है वो यूएसए से अडॉप्ट किया गया है। ये बेसिकली जैसे घरों में चोरी होना, ऑफिसेज में चोरी होना, या कोई मोबाइल फ़ोन से आप कोई अदरवाइज चोरियां कर रहे हैं, साइबर क्राइम को लेकर कोई चोरियां कर रहे हैं, वो उन सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए जो एक ग्रुप मिलकर ये सब काम करते थे, एक सिंडिकेट बनाकर जो पेटी ऑफेंसेस को कमिट करते थे, उनको चेक करने के लिए सेक्शन 110 इंट्रोड्यूस किया गया है। एक और सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है ऑफेंस ऑफ टेररिस्ट एक्ट। देखिए, टेररिस्ट के लिए अलग से टाडा वगैरह प्रोविजंस हैं, लेकिन जहाँ तक हमारा आईपीसी था उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ नहीं था। तो अभी क्या है कि अगर कोई भी पर्सन किसी भी तरह से हमारी इंटीग्रिटी, हमारी इंडिया की सिक्योरिटी को थ्रेटन करता है, किसी भी तरह से लोगों को डरा कर, धमका कर, बॉम्ब ब्लास्ट करके, या कोई ऐसी इमिनेंट इंफ्रास्ट्रक्चर है इंडिया का उसे डिमोलिश करके, लोगों के मन में भय व्याप्त करके, फियर पैदा करके अगर करता है, तो इस तरह की चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए ऑलरेडी एक सेक्शन इंट्रोड्यूस किया है, सेक्शन 111, और ये सेक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैं समझता हूँ बहुत सारे मामले जैसे कि टेररिस्ट को लेकर इंडिया में बहुत सारे ऐसे एरियाज़ हैं जहाँ पर टेररिस्ट एक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा है, जैसे मणिपुर और जम्मू एंड कश्मीर को लेकर काफ़ी ज़्यादा हम इन बातों को लेकर चर्चा में रहते हैं दोनों स्टेट्स, तो उसको लेकर भी काफ़ी सारे मैटर्स फ्यूचर में इन सेक्शन में बुक होने के चांसेस लग रहे हैं। इसके अलावा एक और सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है सेक्शन नंबर 195। ये मैं bhartiya nyay sanhita 2023 के बारे में ही बात कर रहा हूँ कि आप कंफ्यूज ना हो जाइए। तो एक नया सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है imputation assertion prejudicial to national integration. हालांकि पहले से भी प्रोविजन था, लेकिन एक सेपरेट सेक्शन बना लिया गया अलग से। क्या आप कोई भी ऐसा हमारे राष्ट्र की इंटीग्रेशन को लेकर, संप्रभुता को लेकर अगर आप कोई भी ऐसी बातें बोलते हैं, इम्प्यूटेशन लगाते हैं, तो वो आपको कंट्रोल करने के लिए, उन लोगों को जो ऐसा बोलेंगे उनको कंट्रोल करने के लिए ये बनाया गया है। और section 198 punishment for not treatment of victim. Actual में हमारे पास सेक्शन 499 एक इंट्रोड्यूस किया गया है भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 में, और इसमें उन्होंने ये कहा है कि अगर मान लो कोई भी हॉस्पिटल चाहे वो प्राइवेट हो चाहे वो पब्लिक हॉस्पिटल हो, अगर वो विक्टिम को ट्रीटमेंट नहीं देता, मना करता है, तो उसको यहाँ पर फाइन और सज़ा का प्रावधान रखा गया है। अब सज़ा कितनी है वो जब मैं डिटेल में आऊँगा उन सब बातों को वहाँ पर डिस्कस करूँगा, अदरवाइज़ ये वीडियो सेशन काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो टू the point बात करेंगे, बिल्कुल मेन कन्फाइन रखेंगे अपने टॉपिक पर ही। तो चलो आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा एक और सेक्शन है सेक्शन नंबर 267। सेक्शन 267 उन मामलों में बात कर रहा है कि जहां पर विदाउट श्योरिटी लेकर एक्यूज पर्सन को बेल पर छोड़ दिया गया हो या उसके पर्सनल बॉन्ड पर छोड़ दिया गया हो, तो वहां पर भी उसे पनिश करने के लिए एक सेक्शन अलग से इंट्रोड्यूस कर दिया गया है। और एक और सेक्शन है सेक्शन 302। पहले सेक्शन 302 मर्डर के पनिशमेंट के लिए था, सभी लोग जानते ही हैं, उसमें मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, इवन एक ऑर्डिनरी पर्सन ये, ये बात जानता है। लेकिन अब जो स्नैचिंग होती है, जिसमें चोरी की जाती है स्नैचिंग के थ्रू, जैसे कि मोटरसाइकिल से कोई आ रहा है और अचानक से स्नैच करके ले गए, है ना, इस तरह के मैटर्स को डील करने के लिए हमारे पास अलग से सेक्शन इंट्रोड्यूस किया गया है, सेक्शन 302। तो मर्डर अब सेक्शन 302 में नहीं रहा, वो दूसरे सेक्शंस में चला गया। इसके अलावा एक और सेक्शन है हमारे पास सेक्शन 355। ये बात कर रहा है कि अगर कोई ऐसे लोग हैं जो हेल्पलेस लोग हैं और उनको कुछ वांट्स चाहिए, कुछ सप्लाईज चाहिए जो उनकी ज़िंदगी को चलाने के लिए ज़रूरी है, जैसे कोई माइनर है या कोई इंसेन लोग हैं, कोई बीमार लोग हैं, और कुछ लोगों की जिम्मेदारी है, वो बाउंड हैं एज पर कॉन्ट्रैक्ट उनको अटेंड करने के लिए, उनका ध्यान रखने के लिए, और वो लोग उनका ध्यान नहीं रख रहे हैं, तो ऐसे लोगों को भी पनिश करने के लिए प्रोविजन हमारे पास सेक्शन 355 में रखा गया। तो ये कुछ बेसिक बेसिक चेंजेस यहाँ पर हमारे पास नए हमारे लॉ में किए गए हैं और मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि ये सारे सेक्शंस आपने अच्छे से देख लिए होंगे और जो चेंजेस हैं ये भी आपने अच्छे से समझ लिए होंगे। तो आने वाला जो भी आपका जुडिशियल एग्जामिनेशन होगा उसमें ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे जो कि चेंजेस हुए हैं। और एक और ख़ास बात मैं बता दूं, जो लोग यूपी जुडिशरी के इंटरव्यू के लिए अपीयर होने वाले हैं स्पेशली क्योंकि वो एग्जामिनेशन अब आने ही वाला है, इंटरव्यू आने वाला भी हुआ नहीं है, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो सेशन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आने वाले जुडिशियल एग्जामिनेशंस के इंटरव्यूज़ या प्री एग्जामिनेशन में भी ये वीडियो सेशन आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करने वाला है, क्योंकि ये पर्टिकुलरली सिर्फ उन्हीं सेक्शंस को डील कर रहा है मेरा ये वीडियो सेशन जो चेंजेस हुए हैं। तो बेसिकली चेंजेस को लेकर ये वीडियो सेशन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अपने जो भी आपके साथी हैं, जो लोग आपके ग्रुप हैं, उनमें इसको शेयर कीजिए ताकि इन्फॉर्मेशन मैक्सिमम लोगों तक पहुंच जाए, वो लोग भी इसका फ़ायदा उठा सकें। और जिन लोगों ने मेरा YouTube Channel सब्सक्राइब नहीं कर करा है अभी तक, तो उसे सब्सक्राइब कर लें, ऑल नोटिफिकेशन को भी क्लिक कर लीजिएगा ताकि मेरे इस तरह के जो बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस होते हैं उसके नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो इस सेशन में इतना ही है। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।